अभी आप जो देख रहे हो स्क्रीन पे जो भी मैंने बताया के फॉस्ट जो मेरी फॉस्ट डैनामिक वेब एपलिकेशन है तो वो कैसे बनाई मैंने तो यह जो पूरा जो है वो उसके अंदर एक फॉल्डर, फाइल, प्रोपर्टीज, बिहेवियर, सब कुछ इसमें है जैसे कि मैंने बताया के src पे रैट लिक करके कैसे हमने new में जाके servlet की एक फाइल बनाई, तो वही servlet की फाइल आपको मिलेगी यह package के अंदर इसमें जो मैंने लिखा वो response.set content type, यह जो method है, set content type, हम क्यों लिखते है servlet में, क्योंकि अभी हमको पता है कि हम इसमें html का code लिखने वाले हैं, लेकिन servlet को नहीं पता होता कि इसमें html का code आएगा, तो इसके लिए हम पहले से content उसमें set कर देता है उसके बाद आपको कोई भी html का या कोई भी output आपको दिलाना है ब्राउजर पे, तो आपको पहले response.get writer method आपको लिखनी परती है जिससे return होता है print writer का object, जैसे मैंने बनाया out नाम का अब मैं क्या करूंगा, ब्राउजर पे कोई भी message मेरे को दिखाना है, तो मैं बनाओंगा out.println, जिसमें html का मैं पूरा code लिखूंगा, html और body, क्योंकि ब्राउजर में कोई भी code आपको दिखाना है, तो वो आपको body tag में लिखना पड़ेगा, तब ही मैं इधर लिख प्ले करन के लिए use होती है, अब मैं इसमें लिखता हूँ, heading tag, h3, जिसके अंदर मैं message पास करता हूँ, hello readers, इसा message मैंने अभी print कराना है, content को मैं save करता हूँ, और ये सभी जो मैंने body or html है, वो मैंने complete कर दी, clear, तो ये जो मैंने बना है, वो simple एक first application है, जिससे मेरे को सिर्फ data display कराना है, कहाँ पे browser पे, और using मेरा application server, जिसको बलते tomcat server, आपको दीख रहा है, web content का फोल्डर, web content के फोल्डर के अंदर, आपको जाना है web-inf नम का फोल्डर में, क्यूंकि उसमें हमेरे पास lib folder और web.xml file है, जिससे web.xml file से हमेरा पूरा deployment descriptor handle होता है, क्यूंकि इस code से, इसमें जो हमने code लिखा है, उस code के अंदर, पूरा का पूरा आपका sublet call होता है, क्यूंकि इसके लिए important है, जो भी मैं select कर रहा हूँ, ये code, ये code से पूरा sublet का program handle हो रहा है, क्यूंकि ये जो आप नाम लिख रहे हो, वो नाम आपके sublet के tag के अंदर, और ये sublet के mapping के अंदर, same होना चाहिए, किसके sublet का नाम, ये जो मैंने लिखा भी first, तो आपको भी sublet mapping में लिखना पड़ेगा, first, उसके बाद आपको क्या करना है कि, आपके पास कौन से नाम की जावा फाइल है, मेरे पास कौन से नाम की है, कि ये mysublet.java, तो mysublet की जो जावा फाइल है, उस package के लेके, अपने class तक का पूरा नाम, आपको sublet class में लिखना है, जैसे मेरे package के नाम की है, com.sublet, तो मैंने अभी लिखा com.sublet, उसके अंदर कौन से फाइल है, मेरे java की mysublet, तो dot लिखा मैंने mysublet, तो यहाँ पर ये class फाइल आपकी run होगी, किसको लेके run होगी, कि आपकी url pattern को लेके run होगी, तो मैंने slice करके, यह important है, slice फरजजद आपको करना ही है, उसके बाद आपको जो नाम लिखना हो, आप लिख सकते हैं, इधर मेरा खुद का नाम लिखोगे, या आपका खुद का नाम लिखोगे, तो भी चलेगा, लेकिन मैंने क्या लिखा, जो मेरे class का नाम है, वही मैंने लिखा इधर, क्योंकि दूसरी बार मेरे को यह program call करना हो, तो मैं क्या करोगा, मेरे class के इसाब से मुझे याद रहेगा, कि मेरे पास कौन से नाम की url pattern है, तो यह url pattern आपको enter करने पड़ेगी, आपकी url में, और कब enter होगा, वो अभी में बाद में दिखाता हो, तो यह जो पूरी file है, उसके अंदर आपकी web.xml, अभी यह file आप delete कर देते हैं, तो यह program कभी भी run नहीं हो सकता, अब हम run करते हैं, आपको run कैसे करना है, सबसे पहले आपकी जो application है, उसको select करना है, उसके बाद उस पे right click क करोगे, तो आपको दिखेगा run as, run as, और आपको दिखेगा इधर run on server, तो जैसे भी आप इस पे click करते हो, तो आपको दिखेगा यह server, जिसमें यह manually भी कर सकते हो, या फिर existing server है, उसमें भी run कर सकते हो, तो मैं existing server पे आपका program run करता हो, उसके बाद आपको next button पे click करना है, फ इसके अंदर मेरा program आजाएगा, उसके बाद finish करते हो, तो यह server start होता है, और मेरा program अभी run होता है, लेकिन जब भी यह run हुआ, तो पहले दिखेगा आपको इस type का, क्योंकि इसके regarding आपका program अभी run नहीं हुआ, run करने के लिए मैंने बताया था आपको web.xml में जो URL पेटर आपने लिखा है, वही नाम आपको इधर type करना है, मैंने लिखा था my sowlet, मैं अभी type करता हूँ my sowlet, जैसे भी enter दूँगा, तो यह program आपका run हो गया, तो इसको बोलते है, sowlet, sowlet के जो यह mechanism है, थोड़े difficult है, इसके अंदर क्या होता है, कि आपको पहले program बनाना पड़ता है, फिर उसको configure करना पड़ता है, फिर उसके बाद आपको run करना पड़ेगा, फिर आपको यह क्या करना पड़ेगा, URL बेटन लिखना पड़ेगा, तो इसके regarding आपका क्या होता है, पहला ही program यह इस type से run होता है,